Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को ये तो पता ही होगा कि आप यूट्यूब के ऊपर यूट्यूब शॉर्ट्स वीडियो बनाकर उससे महीने के लाखों रुपए अर्न कर सकते हैं। मतलब आप यूट्यूब शॉर्ट्स से पैसे कमा सकते हैं वीडियो बनाकर। और आपको ये भी पता होगा कि अब इंस्टाग्राम पे भी एक बहुत बड़ा अपडेट आया है जिसमें आप अपने इंस्टाग्राम में वहाँ पे रील्स वीडियो बनाकर आप उससे भी पैसे कमा सकते हैं। लेकिन आप में से काफ़ी सारे लोगों को एक प्रॉब्लम आ रही है कि आपके जो इंस्टाग्राम अकाउंट है उस पर अभी तक आपको बोनसेस का ऑप्शन नहीं मिला है और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं कि हमें ये ऑप्शन कैसे मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपकी इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेकर आया हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि आपको अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में कौन कौन सी सेटिंग करनी है जिसके बाद आपको भी अपने इंस्टाग्राम पर रील्स बोनसेस का ऑप्शन देखने को मिलेगा बहुत ही जल्दी। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊँगा कि आपको अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में क्या-क्या चेक करना है जिससे आपको जो रील्स बोनसेस का ऑप्शन है वो जल्दी मिल जाए। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले इंस्टाग्राम की जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। आपको इसे ध्यान से देखना है कि आपको कौन-कौन सी सेटिंग करनी है बोनसेस का ऑप्शन पाने के लिए। तो मैं सबसे पहले अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे आ गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरी होम स्क्रीन आ गई। तो यहाँ पे नीचे हम मैं अपने इंस्टाग्राम की प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे मेरी प्रोफाइल खुल गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ पोस्ट भी डाले हुए हैं। मैं आप डमी अकाउंट से आपको सिखा रहा हूँ। उसके बाद आपको सबसे पहला क्या सेटिंग करनी है, आपको यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में थ्री लाइंस दिखाई दे रही हैं, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको ये सेटिंग का ऑप्शन एक दिखाई देगा, तो आपको यहाँ पे सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। इसमें आपको थर्ड ऑप्शन पे जो प्राइवेसी का जो ऑप्शन है आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको देखना है जो आपका जो अकाउंट ये प्राइवेट अकाउंट ऑन कर रखा है, मतलब अभी ये प्राइवेट अकाउंट है, तो सबसे पहले आपको इसे पब्लिक कर देना है। यहाँ पे स्विच टू पब्लिक का ऑप्शन आया, जैसे ही मैंने उस पर क्लिक किया, ठीक है, इसमें कोई भी आपके जो आपका इंस्टाग्राम है उसे देख सकते हैं, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, सारी चीज़ें डिटेल में दे रखी हैं। उसके बाद स्विच टू पब्लिक पे आपको क्लिक करना है, तो आपका जो अकाउंट है वो अब पब्लिक हो गया है। बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको और बाहर आ जाना है, ठीक है। दोबारा से अब थ्री लाइंस के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिल रहे होंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ठीक है, प्राइवेसी, सुपरविजन, सिक्योरिटी, एड्स, यहाँ पे अकाउंट्स का एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको। इस अकाउंट्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है बिल्कुल। यहाँ पे आप लिखा हुआ है स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट। आपको अपने इंस्टाग्राम के जो अकाउंट है उसको प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट करना पड़ेगा अगर आप रील्स बोनसेस का ऑप्शन पाना चाहते हैं, इंस्टाग्राम रील्स से पैसा कमाना चाहते हैं, क्योंकि ये उन्हीं को मिल रहा है जिनका प्रोफेशनल अकाउंट है, क्रिएटर अकाउंट है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू करना है, फिर से कंटिन्यू, फिर से कंटिन्यू, उसके बाद कंटिन्यू। ठीक है, यहाँ से आप डिस्क्राइब यू, मतलब जो आपको यहाँ पे जिस भी तरीका आप कंटेंट डाल रहे हैं इंस्टाग्राम अपने अकाउंट पे, तो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो मेरा तो ये सिर्फ सिंपल एक पेज है, ठीक है, रिस्पेक्ट से रिलेटेड, तो मैं यहाँ पे कुछ भी डाल सकता हूँ। मैं यहाँ पे आपको दिखाने के लिए अभी कुछ भी डाल देता हूँ यहाँ पे, जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ राइटर। ठीक है, डन कर देंगे। यहाँ पे ऊपर आपको डिस्प्ले ऑन प्रोफाइल का ऑप्शन भी मिल रहा है, आप चाहें ये आपकी प्रोफाइल पे दिखाई दे तो वो मैंने ऑन कर दिया। ठीक है, आप भी ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप क्रिएटर और बिजनेस दो ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ पे क्रिएटर सेलेक्ट है पहले से ही, तो इसी को रहने देना है, नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटअप योर प्रोफेशनल अकाउंट। इसके लिए आपको ये पांच स्टेप कंप्लीट करने पड़ेंगे। सबसे पहले है गेट इंस्पायर्ड, ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपल ऊपर टॉप राइट कॉर्नर में जो टिक का निशान है इस पर क्लिक कर देना है। पहला कंप्लीट हो गया। उसके बाद आता है सेकंड ऑप्शन, यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रो योर ऑडियंस लिखा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ से आप इनवाइट फ्रेंड वाया एसएमएस, आपको सिंपल इसमें से किसी भी एक फ्रेंड को अपने को किसी को भी कुछ भी मैसेज कर देना है। ठीक है, इस पे इनवाइट वाले पे क्लिक करके सिंपल ही आपको मैसेज इनबॉक्स में ले जाएगा, वहाँ से मैसेज कर देंगे तो ये आपका जो टिक का निशान है ये हाईलाइट हो जाएगा और आप इसे डन कर देंगे। इस स्टेप आपको ज़रूर करना है। ठीक है, मैं अभी नहीं करके दिखा रहा, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। उसके बाद थर्ड ऑप्शन है शोकेस योर ब्रांड, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपने फ़ोन में से कोई भी एक रील डाल देनी है। यहाँ नीचे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बॉटम लेफ्ट, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करके आपको गैलरी पे आ जाओगे आप और यहाँ से कोई भी वीडियो आप यहाँ से सिलेक्ट करके आप डाल लेना। ठीक है, मैं अभी आपको डाल के नहीं दिखा रहा हूँ। ठीक है, आपको ये दोनों काम ज़रूर करने हैं। उसके बाद एक्सप्लोर टूल्स इनसाइट्स, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको टिक मिल गया ऊपर, तो यहाँ पे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल टिक पे क्लिक कर देना है। ठीक है, तो ये दो स्टेप रह गए, ये आप खुद से कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पे क्रॉस पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो ये अकाउंट है अब ये पूरा एक प्रोफेशनल अकाउंट बन गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर बोल रहा है थ्री ऑफ फाइव स्टेप्स कंप्लीट। ठीक है, मतलब दो स्टेप रह गए हैं। आप यहाँ पे क्लिक करके आपको ये पांचों स्टेप कंप्लीट करने हैं, फिर ये ऑप्शन आपका यहाँ से हट जाएगा। तो इतना आपको काम करना है इसके अंदर, ये सेटिंग्स आपको करनी है इसके अंदर।
ठीक है, तो अब ये प्रोफेशनल अकाउंट बन गया। अब आपको बोनसेस का ऑप्शन जल्दी शो होने लग जाएगा कुछ दिन बाद। उसके साथ साथ आपको कुछ चेक भी करना है इसमें, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि आपको क्या क्या चेक करना है अपने इस अकाउंट में। तो मैं आप यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, थ्री लाइंस दे रखी हैं आपको टॉप राइट में ऊपर, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको सेटिंग्स के ऊपर आना है, यहाँ पे आपको अकाउंट के ऊपर आना है और यहाँ पे थर्ड फोर्थ नंबर पे आपको मिलेगा अकाउंट स्टेटस का ऑप्शन। आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं इस तरीके से लिखा आ रहा है कि you haven't post anything that is affecting your account status, मतलब आपका जो अकाउंट स्टेटस है वो बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ से हम बैक आ जाएंगे, ठीक है, इस तरीके से फिर से बैक आ जाएंगे। ये हमने चेक कर लिया। उसके बाद एक चीज़ और चेक करनी है आपको, यहाँ पे आप देख सकते हैं, बाहर आ जाता हूँ मैं, फिर से आपको थ्री लाइंस पे जाना है, सेटिंग्स के अंदर जाना है। उसके बाद आपको थर्ड नंबर पे क्रिएटर का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस सिंपल इस क्रिएटर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी तक बोनसेस का ऑप्शन ऊपर नहीं आया है। उसके बाद आपको यहाँ पे सबसे लास्ट में मोनेटाइजेशन स्टेटस मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं you are eligible for monetization, आप एलिजिबल हैं मोनेटाइजेशन के लिए। अगर कुछ भी आप यहाँ पे यहाँ पे आप नीचे पॉलिसीज़ भी पढ़ सकते हैं इनकी, ठीक है। आपको यहाँ पे ओरिजिनल कंटेंट डालना है अपना, किसी की कॉपी पेस्ट नहीं करनी है, ठीक है। इसमें काफ़ी सारे रूल्स हैं, अभी तक आप एलिजिबल हैं, ठीक है, तो आपको मिलेगा बोनसेस का ऑप्शन। अभी इंस्टाग्राम पर ये नया नया अपडेट आया है तो कुछ क्रिएटर्स को मिला है और कुछ को नहीं मिला है, तो आपको भी बहुत जल्द आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पे ये देखने को मिलेगा, ठीक। तो आपको सिर्फ वेट करना है। अब आपको ये सारी सेटिंग्स मैंने आपको बता दी, क्या क्या चेक करना है वो भी बता दिया है। तो उम्मीद करता हूँ आपकी सारी प्रॉब्लम अब सॉल्व हो गई होगी।
तो फ्रेंड्स, अब आपको मैंने सारी सेटिंग्स बता दी हैं कि आपको अपने अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट करना पड़ेगा और अपने अकाउंट को आपको पब्लिक रखना पड़ेगा, तभी आप इंस्टाग्राम जो बोनसेस का ऑप्शन है रील्स बोनसेस का, वो आपको मिल पाएगा और धीरे-धीरे ये सबको मिल जाएगा। अभी ये नया-नया अपडेट आया है तो कुछ क्रिएटर्स को मिला है, तो मैंने आपको सब कुछ डिटेल में बता दिया। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.